सवाल रैयतवारी व्यवस्था की शुरुआत किसने की थी? A Thomas Munro, B Martin Barda, C Cornwallis, D Lord Dalhousie. सही उत्तर है ए थॉमस मुनरो। सवाल अंग्रेजों द्वारा रैयतवारी बंदोबस्त कब शुरू किया गया था? A Bengal Presidency, B Madras Presidency, C Bombay Presidency, D Madras और बॉम्बे प्रेसिडेंसी। सही उत्तर है डी मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी। सवाल ब्रिटिश व्यवस्था में रैयतवारी भू राजस्व वसूली प्रचलित थी। ए उत्तर भारत, बी पूर्वी भारत, सी पश्चिम भारत, डी दक्षिण भारत। सही उत्तर है डी दक्षिण भारत। सवाल असम में पहली चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ए 1835, बी 1837, सी अठारह डी 1841। सही उत्तर है सी अठारह सवाल ब्रिटिश शासन के दौरान भारत के आर्थिक पलायन के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? A M N Roy, B Jayaprakash Narayan, C Ram Manohar Lohia, D Dadabhai Naoroji. सही उत्तर है डी दादाभाई नौरोजी। सवाल निम्नलिखित नेताओं में से कौन दादाभाई नौरोजी के निकास सिद्धांत में विश्वास नहीं करता था? A B G Tilak, B R C Dutt, C M G Ranade, D Sir Syed Ahmad Khan. सही उत्तर है डी सर सैयद अहमद खान। सवाल poverty and the un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? A Amartya Kumar Sen, B Ramesh Chandra Dutt, C Gopal Krishna Gokhale, D Dadabhai Naoroji.
सही उत्तर है डी दादा भाई नौरोजी। सवाल किसने माना कि ब्रिटिश आर्थिक नीति भारत में घृणित है? A B G Tilak, B Dadabhai Naoroji, C Karl Marx, D Adam Smith. सही उत्तर है सी कार्ल मार्क्स। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित ड्रेन थ्योरी शब्द को सही ढंग से परिभाषित करता है? ए कि देश के संसाधनों का ब्रिटेन के हित में उपयोग किया जा रहा था। बी कि भारतीयों की राष्ट्रीय संपत्ति या कुल वार्षिक उत्पाद का एक हिस्सा ब्रिटेन को निर्यात किया जा रहा था जिसके लिए भारत को कोई भौतिक रिटर्न नहीं मिला। ग ये कि ब्रिटिश उद्योगपतियों को साम्राज्यवादी सत्ता के संरक्षण में भारत में निवेश करने का अवसर दिया जा रहा था। डी कि ब्रिटिश सामान देश में आयात किया जा रहा था जिससे ये दिन ब दिन गरीब हो रहा था। सही उत्तर है बी कि भारतीयों की राष्ट्रीय संपत्ति या कुल वार्षिक उत्पाद का एक हिस्सा ब्रिटेन को निर्यात किया जा रहा था जिसके लिए भारत को कोई भौतिक रिटर्न नहीं मिला। सवाल भारत में औपनिवेशिक शासन की अवधि के संदर्भ में होम चार्ज भारत से धन की निकासी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। निम्नलिखित में से किस फंड ने होम चार्ज गठित किया? एक, फंड लंदन में भारतीय कार्यालय का समर्थन करने के लिए प्रयोग किया जाता है। दो, भारत में लगे ब्रिटिश कर्मियों के वेतन और पेंशन के भुगतान के लिए उपयोग की जाने वाली निधि। तीन, अंग्रेजों द्वारा भारत के बाहर युद्ध छेड़ने के लिए प्रयुक्त धन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, बी एक और दो, सी दो और तीन, डी एक, दो और तीन। सही उत्तर है बी एक और दो।